आननपुर गाव में एक ही होटेल था लाला का होटेल इस होटेल में मुन्ना और बंसी काम किया करते थे दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे बंसी बावर्ची था और मुन्ना बेटर बंसी भाई, आज मैं कुछ घर से खाना नहीं लाया हूँ तु फिकर मत कर मुन्ना, मैं यहीं दूसरे ओर्डर में तेरे लिए बना लूँगा ठीक है भाई, पर ध्यान देना, लाला का ध्यान है तुझ पे आज तक लाला कभी पकल पाया है क्या हमें, जो आज पकड़ेगा दोनों अपना-पना काम करने लगे बनसी ने अगले ओर्डर में मुन्ना के लिए भी खाना बना लिया और उसे पैक करके अपने डिब्बे के साथ रख दिया और जब दोपहर हुई, बनसी और मुन्ना दोनों डिब्बा लेकर होटेल के सामने वाले पेड़ के नीचे बैठ गए दोनों रोज उसी पेड़ के नीचे बैठ कर खाना खाते थे अरे बनसी भाई, आज क्या लाए हो मेरे लिए तेरे पसंद के छोले और पराठे वावा, आपके हाथों के छोले पराठे तो कमाल के होते हैं लाइए दीजिये, भूख लगी है अहां खाले, तेरे लिए ही तो बनाए है मुन्ना और बनसी पेड़ भर के खाना खाते है लाला जी से पगार बढ़ाने की बात करनी है अब इस पगार में घर चलाना मुश्किल हो रहा है मुझे भी, मेरी मा तो कब से बोल रही है कि छोड़ दे ये नौकरी, चल ठीक है फिर आज लाला जी से बात कर ही लेते है मुन्ना और बनसी लाला के पास गए लाला जी, अब इस पगार में घर चलाना मुश्किल हो रहा है आप से निवेदन है कि आप मेरी पगार बढ़ा दें और मेरी भी लाला जी का जवाब सुनकर, मुन्ना और बनसी दोनो निराश हो गए थे शाम को जब दोनो दोस्त काम पर से छुटे तो बनसी बोलने लगा अब मुझी कोई और नौकरी ढून नहीं होगी पर अपने गाउं में और होटल है कहां दूसरी नौकरी के लिए आपको गाउं से बाहर जाना होगा पर परिवार का भला भी तो सोचना होगा ना मैं बहुत समय से सोच रहा हूँ कि अपना खुद का होटल खोलूं अगर आप मेरा साथ दें तो हम दोनों अपना खुद का होटल खोल सकते हैं फिर हमें किसी के अंदर काम करने की कोई जरूत नहीं पर होटल खोलने के लिए होटल किराय पर लेना होगा इतने पैसे हमारे पास कहां से आएंगे इसका भी जुगार है मेरे पास मुन्ना बंसी को गाउं के बाहर ले गया वहाँ एक मैदान में पुराना तूटा-फूटा प्लेन पड़ा था प्लेन के कुछ पूर्जे थे और कुछ गायब थे अकसर गाउ के बच्चे इस प्लेन के साथ खेलते थे ये हमारा होटल बन सकता है ये इस जगे का ना हमें किराया देना होगा और ना ही कुछ हमें बस इस कबाल को प्लेन करने की मेहनत करनी है मैं ये पिछले एक महीने से सोच रहा हूँ इसकी मरम्मत करने में ज़्यादा कुछ नहीं होगा बन सी भाई वैसे आइडिया तो तेरा बुरा नहीं है हमारे क्या आसपास के किसी गाउं में एरोपलेन होटल नहीं है बिल्कुल तो हम दोनों कल से ही अपना काम शुरू कर देते हैं ये हुई ना बात अब हम खुद के मालिक हैं और जो मुनाफा होगा हम आधा आधा बाट लेंगे वो दोनों खुश थे कि जल्द ही उनका खुद का होटल खुलेगा उन्हें किसी के लिए काम करने की कोई ज़रूरत नहीं अगली सुबह मुना और बंसी ने एरोपलेन की सफाई शुरू कर दी कुछी घंटों में एरोपलेन चमक रहा था एरोपलेन में पहले से कुरसिया थी मुना और बंसी ने कुछ कुरसियों की जगे टेबल बना दिये अगले दिन भी यही काम चलता रहा आज दोनों ने मिलकर एरोपलेन के अंदर रसोई घर बनाया दो-तिन दिनों की कड़ी मेहनत के बाद उनका एरोपलेन होटल तयार था हम कल से ही शुरुवात कर सकते हैं हाँ और मैं आज ही गाओं में ऐलान करवा देता हूँ इसकी क्या जरूरत? जरूरत है एरोपलेन होटल कोई मामूली चीज थोड़ी है बंसी भीया हाँ इसी बहाने ग्राहक भी आएंगे ही शाम के समय मुन्ना एक भोपू लेकर चौराहे पर खड़ा हो गया सुनो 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 हमारे गाओं में पहली बार ऐसा होटल जो आस पास के किसी गाओं में नहीं है जी हाँ बिलकुल अनोखा और अद्भूत होटल एरोप्लेन होटल कल गाओं के बाहर एरोप्लेन होटल का उद्घाटन है सारे गाओं वालो का आमंत्रन है कि वो हमारे अद्भूत एरोप्लेन होटल में पधारे एरोप्लेन होटल ऐसा होटल तो कभी नहीं सुना कल जा कर देखी लेते हैं गाउवालों के लिए एरोप्लेन यही बड़ी बात थी एरोप्लेन होटेल के बारे में तो उन्होंने कभी सोचा ही नहीं था अगले सुबह सुबह बंसी ने धेर सारे समोसा बनाए इतने सारे समोसे क्यों? क्योंकि हमारे ये अद्भूत होटेल को देखने के लिए पुरा गाउं आएगा मुन्ना बोल ही रहा था कि गाउवालों का आना शुरू हो गया जा सबको समोसे बाट मुन्ना ने समोसे की प्लेट उठाई और आये हुए महमानों को समोसे बाटने लगा गाउवाले अनोखा होटेल देखकर खुश थे आज तो मैं एरोप्लेन होटेल में ही खाना खाऊंगा आज मुन्ना बेटा मेरे लिए छोले भटोरी लया अभी लाया काका गाउवाले पहली बार एरोप्लेन होटेल में बैठे थे और सभी धड़ा धड़ ओर्डर्स दे रहे थे बंसी और मुन्ना को होटेल तो पहले ही दिन में मशूर हो गया होटेल के बाहर लंबी लाइन लगी थी अगले दिन भी यही हाल था एरोप्लेन होटेल के बाहर लंबी कतार लगने लगी मुन्ना और बंसी ग्राहकों को संभालने के बहुत कोशिश कर रहे थे उन दोनों ने और लोगों को भी काम पर रख लिया दोनों का एरोप्लेन का होटेल का आईडिया काम कर गया दिन बदिन उन दोनों का मुनाफा बढ़ता ही जा रहा था उनके पास ग्राहक इतने थे कि सांस लेने का भी वक्त नहीं था पर दोनों खुश थे सोचा नहीं था कि ऐसा कुछ होगा अच्छा हुआ कि हमने लाला की नौकरी छोड़ कर खुद का होटेल खोला वरना ये जब नहीं होता हाँ जो भी होता है अच्छे के लिए होता है एरोपलेन होटेल की सफलता से मुन्ना और बंसी ने बहुत पैसे कमाए बंसी ने अपना घर बड़ा बनवा लिया और मुन्ना ने एक नया घर खरीद लिया पहले वो दोनों एक होटेल में काम करते थे अब उनके खुद के होटेल में कई लोग काम करते है किसने सोचा था कि ये सब भी संभव है मुन्ना का आइडिया उसकी सफलता का राज था मुन्ना ने कुछ अलग सोचा एरोपलेन होटेल जिसने उन दोनों की जिन्दगी बदल दी